आओ हम जानेंगे नाक पंचमी के पौरानिक कथाओं के बारे में हैं प्राचिन काल में एक सेट जी के साथ पुत्र थे साथों के विवाओं हो चुके थे सबसे छोटे पुत्र के पत्नी, स्रेष्ठ, चरित्र की विदूशी और सुशिल थी परंद उसका कोई भाई नहीं था एक दिन बड़ी बहु ने गर लितने को पीली मिट्टी लाने के लिए सभी बहु को साथ चलने के लिए कहा तो सभी डलिया और खुर्पी लेकर चले और खुर्पी से मिट्टी खोदने लगी तभी वहा एक सरप निकला जिसे बड़ी बहु खुर्पी से मारने लगी यहा देखकर चोटी बहु ने उसे रोकते हुए कहा मत मारो इसे यहा वेचाराने रफराद है यहा सुनकर बड़ी बहु ने उसे नहीं मारा तब सरपर एक और जा बैठा तब चोटी बहु ने उसे कहा हम अभी लोट कर आते हैं तुम यहा से जाना मत यह काकर वह सबके साथ मिट्टी लेकर घर चली गई और वहां कामकाज में फस कर सरप से जो वादा किया था उसे वह भूल गई उसे दुसरे दिन वह बात याद आई तो सबको साथ लेकर वहां पहुची और सरप को उस थान पर बैठा देख बोली सरप भाईया नमस्कार सरप ने कहा तु भाईया का चुकी है इसलिए तुझे छोड़ देता हूँ नहीं तो जुटी बात कहने के कारण तुझे अभी डस लेता वह बोली तब सरप बोला अच्छा तु आज से मेरी बहन हुई और मैं तेरा भाईय हुआ तुझे जो मांगना हूँ मांग ले वह बोली मेरा कोई भाईय नहीं है अच्छा हुआ जो तु मेरा भाईय बन गया कुछ दिन व्यतित होने पर वह सरप मनुशकारू प्रपकर उसके घर आया और बोला की मेरी बहन को भेज दो सब ने कहा की इसके तो कोई भाई नहीं था तो वह बोली मैं दूर के रिष्टों में इसका भाई हूँ बच्पन में ही बहार चला गया था उसके विश्वास दिलाने पर घर के लोगों ने छोटी बहो को उसके साथ बेज दिया उसके मारग में बताया कि मैं वही सरप हो इसलिए तू डरना नहीं और जहाँ चलने में कटनाई हो वहाँ मेरी पूछ पकड़ लेना उसने कहे अनुसार ही किया और इस प्रकरवा उसके घर पहुच गई वहाँ के धन एश्वर्यों को देखकर वह चकित हो गई एक दिन सरप की माता ने उससे कहा मैं एक काम से बाहर जा रही हूँ तू अपने भाई को थंड़ा दूद पिला देना उसे यह बात धान न रही और उससे गर्म दूद पिला दिया जिस में से उसका मुख बहतर जल गए यहाँ देखकर सरप की माता बहुत क्रोधित होई परन्तु सरपन के समझाने पर चूप हो गई तब सरपने कहा कि बाहन को अब उसके घर भेज देना चाहिए तब सरपन और उसके पिता ने उसे बहुत सा सोना चांदी, जवारात, वस्त्र, भुशन आदी देकर उसके घर पहुचा दिया इतना डेर सारा धन देखकर बड़ी बहुने इर्शा से कहा भाई तो बड़ा धनवान है तुझे तो उससे और भी धन लाना चाहिए सरपन यह वचन सुना तो सब वस्तुय सोने की लाकर दे दी यह देखकर बड़ी बहुने कहा इन्हें ज़ाडुने की ज़ाडु भी सोने की होनी चाहिए तब सरपन यह ज़ाडु भी सोने की लाकर रख दी सर्प ने छोटी बहु को हीरा मनियों का एक अद्बुत हार दिया उसकी प्रशन सा उस देश की रानी ने भी सुनी और वह राजा से बोली कि सेट की छोटी बहु का हार यहां आना चाहे राजा ने मंत्री को हुकम दिया कि उसे वह हार लेकर शिग्र उपस्ति थो मंत्री ने सेट जी से जाकर कहा कि महारानी जी छोटी बहु का हार पहनेगी वह उसे से लेकर मुझे दे दो सेट जी ने डर के कारण छोटी बहु से हार मांग कर दे दिया छोटी बहु को यह बात बहुत बुरी लगी उसने अपने सर्प भाई को याद किया और आने पर प्रार्थना की बैया रानी ने हार छिन लिया और तुम कुछ ऐसा करो कि जब वह हार उसके गले में रहे तब वह तब के लिए सर्प बन जाए और जब वह मुझे लोटा दे तब हीरों का मनियों का हो जाए सर्प ने ठीक वैसा ही किया जैसे ही रानी ने हार पहना वैसे ही वह सर्प बन गया यहाँ देखकर रानी चीक पड़ी और रोने लगी यहाँ देखकर राजा ने सेट के पास खबर भेजी कि छोटी बहु को तुरंद भेजो सेट जी डर गए कि राजा ने जाने क्या करेगा वे स्वयम छोटी बहु को साथ लेकर उपस्तित हुए राजा ने छोटी बहु से पुछा तुने क्या जादू किया है मैं तुझे दंड़ दूँगा छोटी बहु बोली राजन दृष्टता च्छमा किजिए यहाँ हार ही ऐसा है कि मेरे गले में हीरो और मनीओ का रता है और दुसरे के गले में वह सर्प बन जाता है यहाँ सुनकर राजा ने वह सर्प बना हार उसे देकर कहा अभी पहन कर दिखाओ छोटी बखु ने जैसे ही उसे पना वैसे ही हिरो मनीयों का हार हो गया यहाँ देख कर राजा को उसकी बात का विश्वास हो गया और उसने प्रसन्न होकर उसे बहुत ही मुद्राय पुरसकार में दे छोटी बख अपने हार और इन सही घर लोटी उसके धन को देखकर बड़ी बहु ने इरिशार के कारण उसके पती को सिखाया कि छोटी बहु के पास कही से धन आया है यह सुनकर उसके पती ने अपनी पत्नी को बुला कर कहा ठीक ठीक बता कि यह धन तुम्हारे पास कैसे आया कोन देता है तब वह सर्प को याद करने लगी तब उसी समय सर्प ने प्रकट होकर कहा यदि मेरी धर्म बहन के आचरन पर संद्य प्रकट करेगा तो मैं उसे खालूंगा यह सुनकर छोटी बहु का पती बहुत प्रसन हुआ और उसने सर्प दिवता का बड़ा सत्कार किया उसी तिन से नाग पंचमिकाते वार मनया जाता है और स्त्रिया सर्प को भाई मान कर उसकी पुजा भी करती है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें